नमस्कार, मैं KAILASH SHARMA एक बार फिर उपस्थित हूं आपके सामने कक्षा नौ SHEMUSHI BHAG I का दूसरा पाठ लेकर, जिसका नाम है SWARNKAKAH अर्थात सुनहरा कौआ। पुरा कस्मिंश्चित् ग्रामे एका निर्धना वृद्धा स्त्री न्यवसत्। पुरा यानी प्राचीन काल में, कस्मिंश्चित् ग्रामे किसी गांव में, एका निर्धना वृद्धा स्त्री एक निर्धन बूढ़ी महिला, न्यवसत रहती थी। तस्याश्चैका तस्याह च एका यानी उसकी एक दुहिता यानी बेटी, विनम्रा मनोहरा चासीत विनम्र और मनोहर थी। एकदा माता स्थाल्याम तंडुलान निक्षिप्य पुत्रीम आदिदेश। एकदा यानी एक बार, माता माता ने स्थाल्याम थाली में, तंडुलान निक्षिप्य तंडुलान प्लस निक्षिप्य यानी चावल रखकर, पुत्रीम आदिदेश पुत्रीम प्लस आदिदेश यानी पुत्री को बेटी को आदेश दिया। सूर्यातपे तंडुलान खगेभ्यो रक्ष। सूर्यातपे यानी धूप में, तंडुलान चावलों को, खगेभ्यो पक्षियों से, रक्ष रक्षा करो यानी इन चावलों की पक्षियों से रक्षा कीजिए। किंचित कालादनंतरम एको विचित्रः काकः समुड्डीय तामुपजगाम। किंचित कालाद अनंतरम कुछ समय के बाद, थोड़ी देर बाद, एकः विचित्रः काकः एक विचित्र कौआ, समुड्डीय उड़कर, ताम उपजगाम ताम प्लस उपजगाम यानी उसके पास आया। नैतादृशः स्वर्णपक्षो रजतचंचुः स्वर्णकाकस्तया पूर्वं दृष्टः। नैतादृशः न प्लस एतादृशः, एतादृशः यानी इस प्रकार का, स्वर्ण पक्षो सोने की पंखों वाला, रजत चंचुः यानी चांदी की चोंच वाला, स्वर्ण काकः सुनहरा कौआ, तया उसके द्वारा यानी उस लड़की के द्वारा, पूर्वं न दृष्टः पहले कभी नहीं देखा गया। तम यानी उसको, किसको? कौवे को, तंडुलान खादंतम चावल खाते हुए को, हसंतम च और हंसते हुए को, विलोक्य यानी देखकर, बालिका रोदितुम आरब्धा बालिका ने रोदितुम प्लस आरब्धा यानी रोना आरंभ कर दिया। चावल खाते हुए और हंसते हुए उस कौवे को देखकर बालिका ने रोना शुरू कर दिया। तम निवारयंती उस कौवे को रोकती हुई, चावल खाने से रोकती हुई, सा प्रार्थयत उसने प्रार्थना की, किसने? उस बालिका ने। तंडुलान मा भक्षय, तंडुलान अर्थात चावलों को, मा यानी नहीं, भक्षय यानी खाओ, चावलों को मत खाओ। मदीया माता अतीव निर्धना वर्तते। मदीया माता मेरी माता, अतीव निर्धना बहुत निर्धन यानी गरीब, वर्तते है। स्वर्ण पक्षः काकः सोने की पंखों वाले कौवे ने, प्रोवाच प्र प्लस उवाच अर्थात कहा, सोने की पंखों वाले कौवे ने कहा, मा शुचः शोक मत करो यानी चिंता मत करो। सूर्योदयात प्राग ग्रामाद बहि पिप्पल वृक्षम अनु त्वया आगंतव्यम। सूर्योदयात प्राक, प्राक यानी पहले, सूर्योदय से पहले, ग्रामाद बहि गांव के बाहर, पिप्पल वृक्षम अनु, पिप्पल वृक्षम यानी पीपल के पेड़ के, अनु यानी समीप, त्वया आगंतव्यम तुम्हारे द्वारा आना चाहिए यानी तुम्हें आना है। कल सूर्योदय से पहले गांव के बाहर जो पीपल का पेड़ है वहां तुम आना, ऐसा कौवे ने कहा। अहम तुभ्यम तंडुल मूल्यम दास्यामि, मैं तुम्हें चावलों का मूल्य यानी चावलों की कीमत दास्यामि यानी दूंगा। प्रहर्षिता बालिका निद्राम अपि न लेभे। प्रहर्षिता यानी प्रसन्न बालिका ने निद्राम अपि नींद भी न लेभे नहीं ली, अर्थात प्रसन्न होकर के वो बालिका रात को सो भी नहीं पाई। ये इस गद्यांश से संबंधित कठिन शब्दार्थ। सूर्योदयात पूर्वमेव सा तत्रोपस्थिता। सूर्योदयात पूर्वम एव यानी सूर्योदय से पहले ही, सा यानी वह, कौन, बालिका, तत्र प्लस उपस्थिता वहां उपस्थित हो गई यानी उस पीपल के पेड़ के पास पहुंच गई। वृक्षस्य उपरि विलोक्य, वृक्षस्य प्लस उपरि यानी वृक्ष के ऊपर, उस पीपल के पेड़ के ऊपर, विलोक्य देखकर, सा चाश्चर्यचकिता संजाता। सा च, च यानी और, आश्चर्यचकिता यानी आश्चर्यचकित, अचंभित, संजाता हो गई। यतत्र, यत प्लस तत्र की वहां, स्वर्णमयः प्रासादो वर्तते, स्वर्णमय यानी सुनहरा, सोने का, प्रासाद यानी महल, वर्तते यानी है। यदा काकः शयित्वा प्रबुद्धस्तदा, यदा यानी जब, काकः यानी कौवा, शयित्वा सोकर, प्रबुद्ध उठा जगा, तदा तब, तेन यानी उस कौवे के द्वारा, स्वर्ण गवाक्षात कथितम, स्वर्ण गवाक्षात यानी सोने की खिड़की से, कथितम कहा गया यानी कौवा सोने की खिड़की से बाहर देखकर बोला, हन्हो बाले हे बालिका, त्वम आगता, त्वम प्लस आगता यानी तुम आ गई, तिष्ठ ठहरो, अहम त्वत् कृते सोपानम अवतारयामि, अहम यानी मैं, त्वत् कृते तुम्हारे लिए, सोपानम यानी सीढ़ी, अवतारयामि उतारता हूँ। तत् कथय तो कहिए, स्वर्णमयम रजतमयम उत ताम्रमयम वा, स्वर्णमयम यानी सोने की सीढ़ी उतारूं, रजतमयम उत, उत यानी अथवा, रजतमयम या फिर चांदी की, ताम्रमयम वा, वा यानी या, ताम्रमयम या फिर तांबे की। कन्या प्रावोचत, प्र प्लस अवोचत, कन्या ने कहा, अहम निर्धन मातुर्दुहितास्मि, अहम यानी मैं, निर्धन मातुर दुहितास्मि अर्थात निर्धन मातुः प्लस दुहिता प्लस अस्मि यानी गरीब माता की दुहिता यानी बेटी, अस्मि यानी हूँ, मैं गरीब माता की बेटी हूँ। अतः ताम्र सोपानेनैव आगमिष्यामि, ताम्र सोपानेन एव यानी तांबे की सीढ़ी से ही आगमिष्यामि आऊंगी, अर्थात मैं निर्धन हूँ अतः तांबे की सीढ़ी मेरे लिए पर्याप्त है, मैं उसी से आऊंगी। परम स्वर्ण सोपानेन सा स्वर्ण भवनम आससाद। परम यानी परंतु, स्वर्ण सोपानेन सोने की सीढ़ी से, सा यानी वह बालिका, स्वर्ण भवनम सोने के भवन में, आससाद आससाद यानी पहुंची, अर्थात वह बालिका सोने की सीढ़ी से उस सोने के महल में पहुंची। चिरकालम भवने चित्र विचित्र वस्तूनि सज्जितानि दृष्ट्वा सा विस्मयम गता। चिरकालम काफी देर तक, भवने उस भवन में, चित्र विचित्र वस्तूनि अनेक अनोखी वस्तुओं को, सज्जितानि दृष्ट्वा सजी हुई देखकर, सा विस्मयम गता वह अचंभित हुई। श्रांताम ताम विलोक्य, ताम यानी उस बालिका को, श्रांताम थकी हुई, विलोक्य यानी देखकर, काकः प्राह कौआ बोला, पूर्वम लघु प्रातराशः क्रियताम। पूर्वम यानी पहले, लघु प्रातराशः, प्रातराशः यानी सुबह का नाश्ता, लघु यानी हल्का सुबह का नाश्ता कर लीजिए। वद त्वं स्वर्णस्थाल्यां भोजनं करिष्यसि किं वा रजतस्थाल्याम उत ताम्रस्थाल्याम। वद यानी कहिए, त्वं यानी तुम, स्वर्णस्थाल्याम सोने की थाली में भोजनम करिष्यसि भोजन करोगी, किम वा या फिर रजतस्थाल्याम या फिर चांदी की थाली में, उत अथवा ताम्रस्थाल्याम या फिर तांबे की थाली में। ये इस गद्यांश से संबंधित कठिन शब्दार्थ। बालिका व्याजहार, व्याजहार यानी कहा, बालिका ने कहा, ताम्रस्थाल्यामेवाहं निर्धना भोजनम करिष्यामि। ताम्रस्थाल्याम एव अहम यानी तांबे की थाली में ही अहम निर्धना मैं गरीब बालिका भोजनम करिष्यामि भोजन करूंगी। तदा सा कन्या चाश्चर्यचकिता संजाता। तदा यानी तब, सा कन्या वह बालिका, च प्लस आश्चर्यचकिता यानी अचंभित, संजाता हुई, यदा जब, स्वर्ण काकेन सोने के कौवे द्वारा, स्वर्णस्थाल्याम भोजनम पर्यवेशितम, स्वर्णस्थाल्याम यानी सोने की थाली में, भोजनम यानी भोजन खाना, पर्यवेशितम परोसा गया, अर्थात जब कौवे ने उसे सोने की थाली में भोजन परोस कर दिया तो वह आश्चर्यचकित यानी अचंभित हो गई। नैतादृक स्वादु भोजनम अद्यावधि बालिका खादितवती। नैतादृक, ऐतादृक यानी ऐसा, स्वादु यानी स्वादिष्ट, भोजनम यानी भोजन, अद्यावधि आज तक, बालिका न खादितवती बालिका ने नहीं खाया था। काको ब्रूते, काकह यानी कौवा, ब्रूते यानी कहता है, कौवा कहता है, बालिके हे बालिका, अहम इच्छामि मैं चाहता हूँ, यत् त्वम कि तुम, सर्वदा चात्रैव तिष्ठ सर्वदा यानी हमेशा, चात्रैव च प्लस अत्रैव यानी यहीं, तिष्ठ रहो, मैं चाहता हूं कि तुम हमेशा यहीं रहो। परम तव माता वर्तते चैकाकिनी, परम यानी परंतु, तव यानी तुम्हारी, माता वर्तते माता है, च और, एकाकिनी यानी अकेली, परंतु तुम्हारी माता जो है वो अकेली है, इसलिए त्वम शीघ्रमेव स्वगृहम गच्छ, त्वम यानी तुम, शीघ्रमेव यानी तुरंत ही, स्वगृहम अपने घर, गच्छ यानी जाओ। इत्युक्त्वा काकः, इत्युक्त्वा यानी यह कहकर, काकः कौवे ने, कक्षाभ्यंतरात तिस्रो, कक्ष प्लस अभ्यंतरात प्लस तिस्रो यानी कमरे के अंदर से तीन मंजुषाह यानी पेटियां, निसार्य निकालकर, ताम प्रत्यवदत, ताम यानी उस बालिका को, प्रत्यवदत प्रति प्लस अवदत यानी वापस बोला, फिर बोला, बालिके हे बालिका, यथेच्छम गृहाण मंजुषाम एकाम, एकाम मंजुषाम यानी एक पेटी को, यथेच्छम यथा प्लस इच्छम यानी जैसी इच्छा है उस प्रकार यानी जो चाहिए उस एक पेटिका को गृहाण ग्रहण करो। इन तीनों में से आपको जो अच्छी लगे वो एक पेटिका ले लीजिए। लघुतमाम मंजुषाम प्रगृह्य, लघुतमाम यानी सबसे छोटी, मंजुषाम पेटी को, प्रगृह्य यानी लेकर, बालिकया कथितम बालिका द्वारा कहा गया, इयदेव इतना ही, मदीय तंडुलानाम मूल्यम, मदीय यानी मेरे, तंडुलानाम चावलों का, मूल्यम मूल्य है, मेरे चावलों का मूल्य इतना ही है, अतः मैं सबसे छोटे वाली पेटी लेती हूँ। गृहम आगत्य तया मंजुषा समुद्घाटिता, गृहम आगत्य यानी घर आकर, तया उसके द्वारा, मंजुषा यानी पेटी, समुद्घाटिता खोली गई यानी घर आकर जब उसने वह पेटी खोली, तस्याम महार्हाणि हीरकाणि विलोक्य, तस्याम यानी उसमें, किसमें, पेटी में, महार्हाणि यानी बहुमूल्य, हीरकाणि हीरे, विलोक्य देखकर, सा प्रहर्षिता वह प्रसन्न हुई। तद्दिना धनिका च संजाता, तद्दिनात धनिका यानी तत् प्लस दिनात प्लस धनिका, तत् दिनात यानी उस दिन से, धनिका यानी धनी अमीर, च यानी और, संजाता हो गई। अर्थात जब उसने घर आकर वह पेटी खोली तो उसमें बहुमूल्य हीरे देखकर वह बहुत प्रसन्न हुई और उन्हें पाकर वह उस दिन से धनी यानी अमीर हो गई। ये इस गद्यांश से संबंधित कठिन शब्दार्थ। तस्मिन्नेव ग्रामे एका अपरा लुब्धा वृद्धा न्यवसत। तस्मिन्नेव ग्रामे यानी उसी गांव में, एका अपरा, अपरा यानी अन्य, एक अन्य, लुब्धा वृद्धा न्यवसत, लुब्धा यानी लालची, वृद्धा यानी बुढ़िया, न्यवसत रहती थी। उसी गांव में एक दूसरी लालची वृद्धा यानी बुढ़िया रहती थी। तस्यापि एका पुत्री आसीत, तस्यापि उसकी भी, एका पुत्री एक बेटी, आसीत यानी थी। ईर्ष्यया सा तस्य स्वर्ण काकस्य रहस्यम अभिज्ञातवती।
ईर्ष्यया यानी ईर्ष्या से, ईर्ष्या पूर्वक, सा उसने, उस बुढ़िया ने, तस्य स्वर्ण काकस्य उस सुनहरे कौवे का रहस्यम यानी रहस्य, अभिज्ञातवती जान लिया, अर्थात ईर्ष्या से उस बुढ़िया ने उस सुनहरे कौवे वाली वह बात जान ली। सूर्यातपे तंडुलान निक्षिप्य तयापि स्वसुता रक्षार्थम नियुक्ता। सूर्यातपे यानी धूप में, तंडुलान निक्षिप्य चावल रखकर फैलाकर, तयापि उसके द्वारा भी, उस बुढ़िया के द्वारा भी, स्वसुता अपनी बेटी को, रक्षार्थम नियुक्ता उन चावलों की रक्षा के लिए नियुक्त किया गया। यानी जब उसे पता चला कि पहली बुढ़िया ने इस तरह चावल रखे थे, कौवा आया था और वह अमीर हुई थी, तो उसने भी ठीक वैसा ही किया। तथैव स्वर्ण पक्षः काकः तंडुलान भक्षयन् तामपि तत्रैव आकारयत। तथैव उसी प्रकार से स्वर्ण पक्षः सुनहरे पंखों वाले काकः कौवे ने तंडुलान भक्षयन् चावल खाते हुए ताम अपि उस बालिका को भी, उस बुढ़िया की बेटी को भी, तत्रैव अकारयत, तत्रैव यानी वहीं, अकारयत यानी बुलाया। प्रातः तत्र गत्वा, प्रातः प्लस तत्र यानी सुबह वहां जाकर, सा काकम निर्भर्त्सयन्ती प्रावोचत। सा यानी वह, काकम कौवे को, निर्भर्त्सयन्ती यानी निंदा करती हुई अर्थात तिरस्कार करती हुई, प्रावोचत बोली, भो नीच काक, हे नीच कौवे, हे दुष्ट कौवे, अहम आगता मैं आ गई हूं, मह्यम तंडुल मूल्यम प्रयच्छ, मह्यम यानी मेरे लिए अर्थात मुझे, तंडुल मूल्यम चावलों का मूल्य यानी कीमत, प्रयच्छ दो, मैं आ गई हूं, मुझे मेरे चावलों की कीमत दो। काको अब्रवीत, काकः प्लस अब्रवीत, कौवे ने कहा, अहम त्वत्कृते सोपानम उत्तारयामि, अहम यानी मैं, त्वत्कृते तुम्हारे लिए, सोपानम उत्तारयामि सीढ़ी उतारता हूं। तत्कथय तो कहिए, स्वर्णमयम रजतमयम ताम्रमयम वा, स्वर्णमयम यानी सुनहरी सीढ़ी उतारूं, सोने की सीढ़ी उतारूं, चांदी की सीढ़ी या तांबे की। गर्वितया बालिकया प्रोक्तम, गर्वितया यानी घमंडी बालिका के द्वारा, प्रोक्तम कहा गया, यानी उस घमंडी बालिका ने कहा, स्वर्णमयेन सोपानेनाहम गच्छामि, स्वर्णमयेन सोने के, सोपानेन सीढ़ी से, अहम मैं, आगच्छामि आऊंगी, मैं तो केवल सोने की सीढ़ी से ही आऊंगी। परम स्वर्ण काकस तत्कृते ताम्रमयम सोपानमेव प्रायच्छत, परंतु स्वर्ण काकः सुनहरे कौवे ने तत्कृते उसके लिए ताम्रमयम सोपानम एव तांबे की सीढ़ी ही प्रायच्छत दी। स्वर्ण काकस्ताम सुनहरे कौवे ने, ताम यानी उस बालिका को, भोजनम अपि भोजन भी, ताम्र भाजने तांबे के बर्तन में, ह्यकारयत, ह्यकारयत यानी ही प्लस अकारयत, अकारयत यानी करवाया, ही यानी निश्चित रूप से, अर्थात उस कौवे ने उस बालिका को भोजन भी तांबे के बर्तन में करवाया।
ये इस गद्यांश से संबंधित कठिन शब्दार्थ। प्रतिनिवृत्ति काले वापस लौटते समय, स्वर्णकाकेन कक्षाभ्यंतरात् तिस्रो मंजूषाः तत्पुरः समुत्क्षिप्ताः। प्रतिनिवृत्ति काले यानी वापस लौटते समय, स्वर्णकाकेन सुनहरे कौवे के द्वारा, कक्षाभ्यंतरात् तिस्रः, कक्षाभ्यंतरात् यानी कमरे के अंदर से, तिस्रः मंजूषाः तीन पेटियां, तत्पुरः उसके सामने, उस घमंडी बालिका के सामने, समुत्क्षिप्ताः रख दी। लोभाविष्टा सा लालची उस बालिका ने, बृहत्तमाम सबसे बड़ी, मंजूषाम पेटी को, गृहीतवती ग्रहण किया। उस लालची लड़की ने सबसे बड़ी पेटी ली। गृहम आगत्य सा तर्षिता यावद मंजूषामुद्घाटयति। गृहम आगत्य यानी घर आकर, सा उसने, तर्षिता यानी उत्सुकतावश, मंजूषामुद्घाटयति पेटी खोली, तावत तस्याम उसी समय, तस्याम यानी उसमें से, उस पेटी में, भीषणः कृष्ण सर्पः विलोकितः, भीषण यानी भयंकर, कृष्ण सर्पः यानी काला सांप, विलोकितः देखा। लुब्धया बालिकया लोभस्य फलम प्राप्तम, लालची लड़की के द्वारा लोभ का फल प्राप्त किया गया, यानी लालची लड़की को लोभ का फल मिल गया। तदनंतरम सा लोभम पर्यत्यजत, तदनंतरम इसके बाद, सा यानी उसने, लोभम लालच को, लोभ को, पर्यत्यजत परि प्लस अत्यजत यानी त्याग दिया। उस दिन के बाद उसने लालच करना छोड़ दिया। ये इस गद्यांश से संबंधित कठिन शब्दार्थ। ये थी कथा Swarnkakah. अब हम चर्चा करेंगे अभ्यास कार्य पर। पहला प्रश्न है, अधोलिखितानां प्रश्नानाम् उत्तराणि संस्कृत भाषया लिखत। नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तर संस्कृत भाषा में लिखिए। निर्धनायाः वृद्धायाः दुहिता कीदृशी आसीत्? निर्धन वृद्धा यानी बुढ़िया की बेटी कैसी थी? निर्धनाया वृद्धायाः दुहिता विनम्रा मनोहरा च आसीत्। निर्धन बुढ़िया की बेटी विनम्र और मनोहर थी। बालिकया पूर्वं किम न दृष्टम आसीत्? बालिका के द्वारा पहले क्या नहीं देखा हुआ था? बालिकया पूर्वं Swarnkakah न दृष्टः आसीत्। बालिका ने पहले सोने का कौवा नहीं देखा था। रुदंतीम बालिकाम काकः कथम आश्वासयत? रोती हुई बालिका को कौवे ने कैसे आश्वासन दिया? रुदंतीम बालिकाम काकः इदम कथयित्वा आश्वासयत। रोती हुई बालिका को कौवे ने यह कहकर आश्वासन दिया यत कि मा शुचः, दुख मत करो, अहम तुभ्यम तंडुल मूल्यम दास्यामि, मैं तुम्हें चावलों का मूल्य दूंगा। बालिका किम दृष्ट्वा आश्चर्यचकिता जाता? बालिका क्या देखकर आश्चर्यचकित हुई? बालिका वृक्षस्योपरि स्वर्णमय प्रसादः दृष्ट्वा आश्चर्यचकिता जाता। बालिका पेड़ के ऊपर सोने का महल देखकर आश्चर्यचकित हुई। बालिका केन सोपानेन स्वर्ण भवनम आससाद?
बालिका कैसी सीढ़ी के द्वारा सोने के भवन में पहुंची? बालिका स्वर्ण सोपानेन स्वर्ण भवनम आससाद। बालिका सोने की सीढ़ी के द्वारा सोने के भवन में पहुंची। सा ताम्रस्थाल्याः चयनाय किम तर्कम ददाति? उसने तांबे की थाली के चयन के लिए क्या तर्क दिया? सा तर्कम ददाति, वह तर्क देती है, यानी उसने तर्क दिया यत कि अहम निर्धना ताम्रस्थाल्यामेव भोजनम करिष्यामि, मैं निर्धन हूं अतः मैं तांबे की थाली में ही भोजन करूंगी। गर्विता बालिका कीदृशम सोपानम अयाचत कीदृशम च प्राप्नोत्। घमंडी बालिका के द्वारा कैसी सीढ़ी मांगी गई और उसे कैसी प्राप्त हुई? गर्विता बालिका स्वर्ण सोपानम अयाचत, घमंडी बालिका ने सोने की सीढ़ी मांगी, परम परंतु सा ताम्र सोपानम एव प्राप्नोत, उसे तांबे की सीढ़ी ही प्राप्त हुई। दूसरा प्रश्न है, अधोलिखितानां शब्दानां विलोम पदम पाठात चित्वा लिखत। नीचे लिखे हुए इन शब्दों के विलोम शब्द पाठ से चुनकर लिखिए। पश्चात यानी बाद में, पूर्वम पहले, हसितुम हंसने के लिए, रोदितुम रोने के लिए, अधः नीचे, ऊपरी ऊपर, श्वेतः सफेद, कृष्णः काला, सूर्यास्तः सूर्यास्त यानी सूर्य का छिपना, सूर्योदयः सूर्य का उदय होना, सुप्तः सोया हुआ, प्रबुद्धः जगा हुआ। संधिम कुरुत संधि कीजिए, नी प्लस अवसत न्यवसत, सूर्य प्लस उदयः सूर्योदयः, वृक्षस्य प्लस उपरि वृक्षस्योपरि, हि प्लस अकारयत ह्यकारयत, च प्लस एकाकिनी चैकाकिनी, इति प्लस उक्त्वा इत्युक्त्वा, प्रति प्लस अवदत प्रत्यवदत, प्र प्लस उक्तम प्रोक्तम, अत्र प्लस एव अत्रैव, तत्र प्लस उपस्थिता तत्रोपस्थिता, यथा प्लस इच्छम यथेच्छम। तीसरा प्रश्न है, स्थूल पदान्यधिकृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। इन पदों के आधार पर प्रश्न निर्माण कीजिए। ग्रामे निर्धना स्त्री अवसत, गांव में निर्धन स्त्री रहती थी। ग्रामे का अवसत, कौन रहती थी? स्वर्ण काकम निवारयंती बालिका प्रार्थयत, सुनहरे कौवे को रोकती हुई बालिका ने प्रार्थना की। तो किसको रोकती हुई? तो कम निवारयंती। प्रश्न बनेगा कम निवारयंती बालिका प्रार्थयत, किसको रोकती हुई बालिका ने प्रार्थना की? सूर्योदयात पूर्वमेव बालिका तत्रोपस्थिता, सूर्योदय से पहले ही बालिका वहां उपस्थित हो गई, पहुंच गई। तो किस से पहले? तो हम पूछेंगे कस्मात् पूर्वम। तो प्रश्न बनेगा कस्मात् पूर्वमेव बालिका तत्रोपस्थिता, किस से पहले बालिका वहां पहुंच गई।
बालिका निर्धन मातुः दुहिता आसीत। बालिका निर्धन माता की बेटी थी, तो किसकी बेटी थी? तो बालिका कस्याः दुहिता आसीत, बालिका किसकी बेटी थी? लुब्धा वृद्धा स्वर्ण काकस्य रहस्यम अभिज्ञातवती। लालची बुढ़िया ने सुनहरे कौवे का रहस्य जान लिया। लालची बुढ़िया ने किसका रहस्य जान लिया? तो प्रश्न बनेगा लुब्धा वृद्धा कस्य रहस्यम अभिज्ञातवती, लालची बुढ़िया ने किसका रहस्य जान लिया। चौथा प्रश्न है प्रकृति प्रत्यय संयोगम कुरुत। प्रकृति प्रत्यय का संयोग कीजिए। पाठात चित्वा वा लिखत, या फिर पाठ से चुनकर लिखिए। हस धातु प्लस शत्री प्रत्यय, इनके संयोग से बनेगा हसन। भक्ष प्लस शत्री भक्षयन। वि लोक्री ल्यप विलोक्य। नि क्षिप ल्यप निक्षिप्य। आ गम ल्यप आगत्य। दृश प्लस क्त्वा दृष्ट्वा। She plus क्त्वा शयित्वा। वृद्ध प्लस टाप वृद्धा। सुत प्लस टाप सुता। लघु प्लस तमप लघुतमः। यह पुल्लिंग का रूप है। स्त्रीलिंग में बनेगा लघुतमा और नपुंसक लिंग में बनेगा लघुतमम। प्रकृति प्रत्यय विभागम कुरुत। दिए गए इन शब्दों में प्रकृति प्रत्यय अलग अलग कीजिए। हसंतम हस प्लस शत्री। रोदितुम रुद प्लस तुमुन। वृद्धा वृद्ध प्लस टाप। भक्षयन भक्ष प्लस शत्री। दृष्ट्वा दृश प्लस क्त्वा। विलोक्य वि लोक्री ल्यप। निक्षिप्य नि क्षिप प्लस ल्यप। आगत्य आ गम ल्यप। शयित्वा she plus क्त्वा। सुता सुत प्लस टाप। लघुतमम लघु प्लस तमप। छठा प्रश्न है अधोलिखितानि कथनानि कः का कम काम च कथयति। नीचे लिखे हुए कथन कौन किस से कहता है, लिखिए। पूर्वं प्रातराशः क्रियताम, पहले नाश्ता कर लीजिए। यह किसने कहा? स्वर्ण काकः प्रथमाम बालिकाम, सुनहरे कौवे ने, सोने के कौवे ने पहली बालिका से कहा। सूर्यातपे तंडुलान खगेभ्यो रक्ष, धूप में रखे हुए चावलों की पक्षियों से रक्षा करो। यह किसने कहा? प्रथमा वृद्धा यानी पहली बुढ़िया ने, ईमानदार बुढ़िया ने प्रथमाम बालिकाम पहली बालिका को यानी अपनी बेटी को। तंडुलान मां भक्षय, चावलों को मत खाओ। यह किसने कहा? प्रथमा बालिका यानी पहली बालिका ने स्वर्ण काकम सोने के कौवे को। अहम तुभ्यम तंडुल मूल्यम दास्यामि, मैं तुम्हें चावलों का मूल्य दूंगा। किसने कहा? स्वर्ण काकः प्रथमाम बालिकाम, सोने के कौवे ने पहली बालिका से कहा। भो नीच काक अहम आगता, हे नीच कौवे मैं आ गई हूं। मय्यम तंडुल मूल्यम प्रयच्छ, मह्यम यानी मुझे चावलों का मूल्य दो। किसने कहा? द्वितीया बालिका, दूसरी बालिका ने, स्वर्ण काकम सोने के कौवे से। सातवां और अंतिम प्रश्न है, उदाहरणम अनुसृत्य कोष्ठक गतेषु पदेषु पंचमी विभक्तेः प्रयोगम कृत्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। इस उदाहरण के अनुसार कोष्ठक में दिए गए इन शब्दों में पंचमी विभक्ति का प्रयोग करके ये रिक्त स्थान भरने हैं। उदाहरण है, मूषकः बिलाद बहि निर्गच्छति, चूहा बिल से बाहर निकलता है या जाता है। पहला है, जनः ग्रामात् बहि आगच्छति, व्यक्ति गांव से बाहर आता है। नद्यः पर्वतात् निसरन्ति, नदियां पर्वत से निकलती हैं। वृक्षात् पत्राणि पतन्ति, वृक्ष से यानी पेड़ से पत्ते गिरते हैं। बालकः सिंहात् विभेति, बालक शेर से डरता है। ईश्वरः क्लेशात् त्रायते, ईश्वर क्लेश से रक्षा करते हैं। प्रभुः भक्तम पापात् निवारयति, भगवान भक्तों को पाप से निवारण करते हैं, पाप से रोकते हैं। ये था पाठ स्वर्ण काकः। इस पाठ से संबंधित कोई भी प्रश्न हो तो कृपया कमेंट्स में लिखकर अवश्य पूछें। धन्यवाद।